हेलो सर, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सब लोग बहुत अच्छे रहेंगे। आज की इस क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। आज की इस क्लास के अंदर हम लोग क्या सीखने वाले हैं, हमने पिछली क्लास में टर्म ऑफ बिल निकालना सीखा, डेज निकालना सीखा, जिसके अंदर मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल घर से भी दिए थे। उन एग्जाम्पल को पहले करते हुए फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। तो मैंने आपको एग्जाम्पल कौन कौन से घर के लिए दिए थे, एग्जाम्पल नंबर 3, 4 एंड 5। तो एग्जाम्पल नंबर 3 में क्या था हमारे सामने कि 1 जनवरी को बिल लिखा गया था 3 महीने के लिए, बी, बी ने एक्सेप्ट किया था 10 फरवरी को। ड्यू डेट और डेट ऑफ मैच्योरिटी निकालनी है अगर आफ्टर साइट है या आफ्टर डेट है। तो हम लोग क्या जानते हैं इसके बारे में, मैंने आपको सिखाया हुआ है आफ्टर डेट और after sight. Sir after sight के अंदर कोई भी ग्रेस पीरियड अलाउड नहीं होता और आफ्टर डेट के अंदर ग्रेस पीरियड अलाउड होता है। आफ्टर साइट के अंदर एक्सेप्टेंस से दिन को गिना जाता है, तो पहले आफ्टर साइट का निकाल लेते हैं। आफ्टर साइट, तो आफ्टर साइट पहले आप निकाल लो केस नंबर 2 का। तो एक्सेप्टेंस के दिन से गिनो, 10 फरवरी से लेके आपका नेक्स्ट मंथ कब होगा, 10 मार्च को एक मंथ हो गया, फिर मार्च से अप्रैल 2 महीने हो गए, और फिर अप्रैल से मई, फरवरी मार्च अप्रैल 3 महीने खत्म। तो आपका फरवरी से मार्च 1 महीना, मार्च अप्रैल 2 महीना, अप्रैल से मई 3 महीना। तो आपकी जो ड्यू डेट होगी वो टेंथ मई होगी in case of after sight. ठीक है, आफ्टर साइट में टेंथ मई होगी डेट होगी जो, ठीक है। इसमें एक्सेप्टेंस की डेट से हम लोगों ने काउंट किया है इसीलिए, ठीक है। अब इसमें नंबर ऑफ डेज को कंसीडर नहीं करते जब मंथ में क्वेश्चन होता है। अब एक चीज और आपको यहाँ पे समझनी है, इसके अंदर ड्यू डेट और मैच्योरिटी डेट सेम होती है, तो D D shall be equal to maturity date M D in case of bill after sight. Bill after date में क्या करते हैं, जिस दिन से बिल लिखा गया है उस दिन से हम लोग डेट काउंट करना शुरू करते हैं। तो वो भी सिंपल है, इसमें भी यही आएगा, लेकिन इसके अंदर जो डेट 10 मई की आ रही है, इसके अंदर 1 मई की ड्यू डेट आएगी प्लस 3 डेज, तो मतलब 4 मई आपकी इसके अंदर मैच्योरिटी डेट होगी, 4 मई मैच्योरिटी डेट होगी इसके अंदर। तो मैं आपको यहाँ पे सिखा देता हूँ ये चीज़ कि अगर हम लोगों ने एक फेब से एक फेब से 1 मार्च एक महीना, 1 मार्च से लेके 1 अप्रैल 2 महीने, 1 अप्रैल से लेके 1 मई 3 महीने, तो ड्यू डेट जो हो गई अपनी ड्यू डेट वो हो गई 1 मई। इसके अंदर 3 दिन ग्रेस को जोड़ोगे तो 4 मई आपका जो हो गया वो आंसर हो गया इन केस ऑफ आपका आफ्टर डेट। क्या यहाँ तक सब कुछ क्लियर है? यस सर। अगला क्वेश्चन देखो, आफ्टर साइट का ये भी अगेन कितना है, ये 1 अप्रैल पे है और इसने एक्सेप्ट किया है 30 अप्रैल को, 30 अप्रैल को एक्सेप्ट किया है। तो आ जाओ, तो अगर 30 अप्रैल को एक्सेप्ट किया है तो 30 अप्रैल से 30 मई एक महीना, 30 मई से 30 जून 2 महीना, 30 जून से 30 जुलाई 3 महीना। तो इसके अंदर ड्यू डेट जो आएगी वो आएगी तीस, थर्टीथ जुलाई।
कितना आएगा? तीस जुलाई। तीस जुलाई समझ में आ गया होगा, तीस जुलाई मैंने बिल्कुल निकाला, इसमें ग्रेस का कोई भी सवाल पैदा नहीं होता। अब आफ्टर डेट के अंदर हम लोग शुरू से स्टार्ट करेंगे तो फर्स्ट अप्रैल को बिल लिखा गया है तो वहीं से काउंट करना शुरू करेंगे। तो फर्स्ट अप्रैल से लेके फर्स्ट अप्रैल से, तो इसमें वही है फर्स्ट अप्रैल से फर्स्ट जून, नहीं अप्रैल से मई आएगा ना, फिर मई से जून, फिर जून से जुलाई। तो एक जुलाई को ड्यू डेट है, ड्यू डेट एक जुलाई को, और चार जुलाई को, चार जुलाई को आपकी मैच्योरिटी डेट है, चार जुलाई को आपकी मैच्योरिटी डेट है, चार जुलाई को मैच्योरिटी डेट है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर पाँच। एग्जाम्पल नंबर पाँच में क्या है कि बिल ड्रॉन हुआ है इकतीस दिसंबर को, ठीक है, पंद्रह जनवरी को एक्सेप्टेंस आई है, ड्यू डेट और वो सब निकालना है हम लोगों को, महीने तीन है यहाँ पे भी, तो सिंपल है, इकतीस दिसंबर से लेके आपका सबसे पहले मैं आफ्टर साइड निकाल रहा हूँ, तो जब बिल एक्सेप्ट हुआ है जब से निकालेंगे, तो पंद्रह जनवरी से लेके पंद्रह फरवरी एक महीना, फिर पंद्रह फरवरी से लेके पंद्रह मार्च दो महीना, पंद्रह मार्च से लेके पंद्रह अप्रैल तीन महीना, तो तीन महीने बाद मतलब पंद्रह अप्रैल इसकी डेट है, पंद्रह April in case of bill after set date है, पंद्रह अप्रैल ही ड्यू डेट है, पंद्रह अप्रैल ही मैच्योरिटी डेट है। जबकि आफ्टर डेट के अंदर हम लोग क्या लेंगे, आफ्टर डेट के अंदर हम लोग लेंगे जिस दिन से बिल लिखा गया, मतलब इकतीस दिसंबर से लेके इकतीस जनवरी एक महीना, फिर एक आपका फेब से लेके एक मार्च तक, सॉरी हाँ एक मार्च तक दो महीना, फिर एक मार्च से लेके एक अप्रैल तक तीन महीने, तो ड्यू डेट एक अप्रैल, मैच्योरिटी डेट चार अप्रैल, एक अप्रैल और चार अप्रैल ड्यू डेट और मैच्योरिटी डेट। ये मैंने आपको सब लास्ट क्लास में करा दिया, समझा दिया, सिखा दिया है, अच्छी तरीके से बता दिया है। अब हम लोगों को जो मेन काम करना है इस चैप्टर में, मोस्ट इंपॉर्टेंट काम जो इस चैप्टर का है, which is this part, the accounting for bill of exchange. Basically the accounting is important for you guys, क्योंकि accounting ही आपको मेनली सीखनी है यहाँ पे। जब आप accounting सीख जाओगे तो आपकी हर एक चीज़ कंप्लीट हो जाएगी, लेकिन accounting सीखना वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। accounting ही आपको मेनली यहाँ पे सीखनी है, तो accounting ही आपको हम सिखाएंगे। अब आ जाओ, accounting में हम लोगों के पास में बहुत सारी चीज़ें हैं सीखने के लिए। तो what are we going to do, we are going to basically complete the concepts first, then we are going to jump upon the questions in single hand. Okay, तो हम लोग पहले सारे कॉन्सेप्ट सीखेंगे, उसके बाद सारे जो भी अपने क्वेश्चंस है उसको कवर करेंगे। तो एक ड्रॉअर है, एक ड्रॉई है, आपको पता है अभी दो ही पार्टी होती है। तो ड्रॉअर ने ड्रॉई को माल सेल किया, ठीक है, और एक चीज हुई कि मैच्योरिटी डेट के ऊपर क्या-क्या चीजें हो सकती है। जब ड्रॉअर ने ड्रॉई से पैसे मांगे तो क्या-क्या केस हो सकते हैं। तो दो केस हो सकते हैं, या तो मैच्योरिटी डेट के ऊपर ड्रॉई पैसा देगा या तो नहीं देगा, सिंपल है। या तो वो पैसा दे रहा है या तो वो पैसा नहीं दे रहा, दो ही केस हो सकते हैं, कोई तीसरा केस तो हो नहीं सकता। सर ए और बी दो पार्टनर्स हैं, दो पार्टनर का दो लोग हैं जिन्होंने Bills of exchange साइन किया है। तो जब ए ने बिल, बिल ड्रॉअर का ये है और ये ड्रॉई ही है, तो जब इसने इससे पैसे मांगे मान लो मैच्योरिटी डेट के ऊपर, तो मैच्योरिटी डेट पे पैसे मांगने के बाद दो चीजें हो सकती हैं, या तो ये यस बोलेगा या तो ये नो बोलेगा, कि या तो मैं पैसे दूँगा या तो मैं पैसे नहीं दूँगा, सिंपल सी बात है। तो अगर वो पैसे देगा या नहीं देगा तो इन दोनों को एक टर्म बोला जाता है। अगर वो पैसे देने के लिए तैयार हो गया तो बिल इज ऑनर्ड, अगर पैसे देने के लिए नहीं तैयार हुआ तो डिसऑनर्ड। ऑनर का मतलब उसने आपकी इज्जत रख ली, और अगर डिसऑनर कर दिया तो आपकी बेइज्जती कर दी, और बेइज्जती कर दी तो आप उसको छोड़ोगे तो हो नहीं ऐसे बदला लिए बिना। तो इसलिए हमारे सामने कुछ केसेस हैं। अब ये इन दोनों ही केस के अंदर सब केसेस हो सकते हैं चार। सबसे पहला, अगर बिल ऑनर्ड हुआ है, ऑनर्ड हुआ है बिल, तो जो ड्रॉअर है उसने बिल रिटेन करके अपने पास रखा था। पहला केस कि सर क्या बात है, यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि मान लो ए है, ये बी है, यही एग्जाम्पल हम लोग सब चीज समझेंगे, ठीक है। ये हमारा ड्रॉअर है, तो इसने बिल लिखा होगा और इसने एक्सेप्ट किया होगा, तो इसने तीन महीने का समय मांगा था। अब तीन महीने की डेट आ गई, तो तीन महीने की डेट के ऊपर क्या हो सकता है, या तो बिल ऑनर हो सकता है या तो डिसऑनर हो सकता है। ये मैंने आपको बता दिया, या तो ऑनर और या तो डिसऑनर, एच या तो डी। अभी अगर एच हुआ तो आपको ये देखना है क्या पूरे तीन महीने ए ने ही अपने पास बिल रखा था, नॉर्मल केस। अगर ए ने पूरे महीने मतलब पूरे तीन महीने अपने पास बिल रखा था तो ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम लोग रिटेन्ड बाय ड्रॉअर, मतलब उसने तीन के तीन महीने बिल अपने पास रखा। सर अपने पास ही रखेगा ना, किसी को दे थोड़ा ना देगा, नहीं दे सकता है। सेकंड केस, अगर उसने बिल अपने पास नहीं रखा तो क्या उसने बिल को, क्या उसने बिल को कहीं से डिस्काउंट करा लिया, कहीं से एंडोर्स करा लिया या कहीं कलेक्शन के लिए भेज दिया। ये चार केस है। तो आपको क्या समझ में आया यहाँ पे कि तीन महीने तक या तो वो अपने पास रखेगा रिटेन बाय ड्रॉअर, या तो डिस्काउंट करा लेगा। मैंने आपको सिखाया था कि बिल डिस्काउंट कब कराता है ड्रॉअर, जब उसको पैसों की सख्त जरूरत होती है तो वो बैंक के पास जाता है, बैंक को बोलता है ये बिल रख लो, तीन महीने बाद जाके पैसे ड्रॉई से ले लेना, मुझे पैसे आज दे दो, कुछ पैसे अपने काट लो, जिसको डिस्काउंटिंग चार्ज आप बोल लो, ठीक है। तो discounted by drawer. C case हो सकता है कि एंडोर्स कर दिया, एंडोर्स क्या होता है देखो मैं बताता हूँ आपको। जैसे यहाँ पे मैंने सिखाया आपको ए और बी दो लोग हैं। अब ये बिल था जो हजार रुपए का था, अब बी ए को हजार रुपए देगा, बी ए को हजार रुपए देगा, सिंपल बात है। लेकिन ए जो है वो आगे, ए ने आगे माल किसी से परचेज किया है सी से, तो सी ने माल इसको सेल किया है और ए ने इससे परचेज किया है बेसिकली माल। तो ए को हजार रुपए सी को देने थे, ए को हजार रुपए सी को देने हैं, ठीक है, बी को हजार रुपए ए को देने हैं, ए को सी को देने हैं। तो इतना कंफ्यूजन करने के बजाय ए ने बोला भाई देख सी, मेरे पास तो पैसे हैं नहीं, लेकिन क्योंकि मैं तेरे को तीन महीने बाद हजार रुपए देने वाला हूँ और मेरे पास तीन महीने बाद पैसे आने भी वाले हैं कहीं से, तो ऐसा करो बी और सी तुम आपस में ही लेन देन कर लो, मेरा पार्ट का रोल एकदम क्या करो, खत्म करो। तो इसको बोलते हैं endorsement. When you transfer your bill to our third party, third party, तो अब इस केस के अंदर सी जो है वो पेई बन जाएगा। ड्रॉअर तो ए ही रहेगा क्योंकि उसने बिल बनाया है, लेकिन पेई कौन बन जाएगा, सी बन जाएगा, क्योंकि अब पैसे किसको मिलेंगे, सी को मिलेंगे। तो आपको एक बात समझनी है अब कि अगर आपने बिल एंडोर्स कर दिया अपने किसी दोस्त को, अपने किसी मित्र को, तो अब बी जो पैसे देगा वो सी को देगा, ठीक है। बी को तो पैसे देने से मतलब है, बी चाहे ए को दे, चाहे सी को दे, चाहे बैंक को दे, ठीक है, तो वो पैसे देगा ही देगा, उसको कोई इसमें वो लफड़ा बात नहीं है। मैंने ये सब केस इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको क्योंकि मैंने आपको पहले बताया ऑनर्ड के केस हैं ये सारे। अगर उसने पैसा देने की सोची है, पैसा दे रहा है वो, तो उस केस में हम लोग फर्दर ये देखेंगे कि क्या ड्रॉर ने बिल रख रखा था या डिस्काउंट करा रखा था या किसी को एंडोर्स कर दिया था, किसी अपने दोस्त को ट्रांसफर कर दिया था। अब डी केस हो सकता है सेंड फॉर कलेक्शन। बैंक ये भी सर्विसेज देता है कि जिस दिन आपको बिल मिलते हैं, Bills of exchange क्या है, एक फिजिकल डॉक्यूमेंट है। अगर बिल आपका जल गया, एक थंब ऑफ रूल ये माना जाता है कि जो ड्रॉई है, drawee will pay, drawee will make the payment to whom, to the holder of bill. भाई मैंने आपको बताया कि अगर ए ने ये बिल सी को दे दिया तो सी भी जाके बी से पैसे मांग सकता है। अगर यही बिल ए ने बैंक को दे दिया तो बैंक भी जाके बी से पैसे मांग सकता है। अगर ये बिल ए ने मान लो डी को दे दिया तो डी भी जाके बी से पैसे मांग सकता है। तो जो भी बिल लेके आएगा उसको पैसे बी देगा ही देगा। तो बिल होने की वजह से ही वो पैसे देगा। अगर बिल ना हुआ तो क्या वो पैसे देगा? Answer is no. तो होल्डर ऑफ द बिल को पेमेंट करने की लायबिलिटी बी की है। अब होल्डर ऑफ द बिल तो कोई भी हो सकता है, तो इसीलिए ताकि ये बिल चोरी ना हो जाए, पहले ऐसा हुआ करता था कि Bills of exchange जो है वो होल्डर ऑफ द बिल के पास, जो भी होल्डर है उसी को पेमेंट करना जरूरी होता था। तो Bills of exchange के थेफ्ट के मामले बहुत आया करते थे और ये कभी कभार जल भी जाया करता था। मान लो फैक्ट्री में आग लग गई तो Bills of exchange जल जाया करते थे, तो ये खत्म हो जाया करते थे। जब ये खत्म हो गए तो उसको ड्रॉई को पैसे फिर किसी को देना ही नहीं क्योंकि कोई बिल लेके नहीं आया। तो इसीलिए ही ताकि हम लोग इस Bills of exchange को सेव करके रख सके, हम लोग इसको क्या करा देते हैं, सेंड फॉर कलेक्शन करा देते हैं।
सेंड फॉर कलेक्शन का क्या मतलब है कि हमने ये बोला कि बैंक आप क्या करो, इसको अपने पास जमा कर लो, जब डेट आएगी तो आप लेके आ जाना। लेकिन सर डिस्काउंट में भी तो ऐसी हो रहा था, लेकिन डिस्काउंट में मेरे भाई क्या हो रहा था, आप बैंक को बिल दे रहे थे, अब बैंक अपनी जेब में वो पैसे रखेगा, आपको कुछ पैसे आज दे रहा है। लेकिन सेंड फॉर कलेक्शन में क्या होता है कि ए के बिहाफ पे ए का बैंक पैसा कलेक्ट करेगा, ए के बिहाफ पे ही करेगा और ए को ही देगा, तीन महीने बाद ही करेगा, आज उसको कोई भी पैसे नहीं मिलेंगे। ठीक है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट ये है ये। तो ये सेंड फॉर कलेक्शन भी समझ में आ गया। अब ये सब केस हो सकते हैं जब जब बिल ऑनर हुआ हो। ऑनर होने का मतलब क्या है कि बिल की पेमेंट के लिए उसने मना नहीं किया, मतलब बिल की पेमेंट होगी। तो अगर ऑनर हो रहा है बिल तो ये चार केस हो सकते हैं ऑनर के केस के अंदर। तो अगर ऑनर हो रहा है तो चार केस है। पहला रिटेन्ड, डिस्काउंटेड, एंडोर्समेंट या कलेक्शन, ये चार केस है। अगर डिसऑनर, डिसऑनर हो रहा है बिल तो भी यही चार केस है, रिटेन्ड, डिस्काउंटेड या आपका एंडोर्समेंट या आपका कलेक्शन। सर फिर ये डिसऑनर में कैसे चारों केसेस हो सकते हैं, समझो। डिसऑनर में कैसे चारों केसेस होंगे, देखो अगर तो आपने रिटेन कर रखा था, मतलब ए ने ही बिल रख रखा था तो ए ही पैसे मांगने जाएगा बी से, तो बी मना कर रहा है किसको, ए को, बी मना कर रहा है किसको, ए को, तो ए अब नोटिंग चार्जेस पे करेगा, नोटिंग चार्जेस पे करके केस करेगा बी के ऊपर, और इस केस के बाद रिकवरी होगी। अब हो सकता है रिकवरी हो या बी इंसॉल्वेंट हो जाए, दोनों ही केस हो सकते हैं भाई। अगर बी इंसॉल्वेंट हो गया, दिवालिया निकल गया उसका, तो उसके पास पैसे ही नहीं है, तो वो केस आगे देखेंगे मिसलिनियस में, ठीक है। अब, अब ये इसके ऊपर केस करेगा तो केस करने के बाद कुछ चीजें हो सकती है। जब बी ने पैसे नहीं दिए मैच्योरिटी डेट के ऊपर और बिल ए के पास ही है, ड्रॉअर के पास ही है, तो ड्रॉअर बी के ऊपर केस करेगा और केस के बाद कोर्ट उसको ऑप्शन देगी बी को कुछ। क्या ऑप्शन देगी? सबसे पहला रिन्यूअल का ऑप्शन देगी कि क्योंकि ये बिल एक्सपायर हो गया है, आप क्या करो, एक न्यू बिल बनाओ, न्यू बिल, न्यू बिल बनाओ। लेकिन न्यू बिल आपका अगर पहले हजार रुपए का था तो अभी आप क्या करो, नया बिल बनाओ, लेकिन हजार से मत बनाना, हजार में जोड़ो पहले नोटिंग चार्जेस, नोटिंग पेमेंट जो भी आपकी है वो जोड़ो, प्लस इंटरेस्ट जोड़ो, उसके बाद एक नया बिल बनाओ फॉर अनदर पीरियड। तो सबसे पहले तो कॉम्प्रोमाइज वाला तरीका, रिन्यूअल करा लो। सेकंड, आप रिबेट करा लो, इससे छूट जाओ आप बिल से, आप कुछ परसेंट का इसमें डिस्काउंट ले लो और बाकी बचा हुआ पैसे दे दो। थर्ड केस, अगर वो इंस्टॉलमेंट हो गया तो कुछ पार्ट पेमेंट देके खत्म रफा दफा करते हैं। तो ये मिसलिनियस केस भी मैं आपको कराऊँगा बाद में, अभी हमारे मेन केस चल रहे हैं। तो मेन केस के अंदर अगर ए ने रिटेन कर रखा था तो इस केस के अंदर ए नोटिंग चार्जेस पे करके बी के ऊपर केस करेगा, लेकिन अगर ए ने ये बिल किसी को एंडोर्स कर दिया था, एंडोर्स कर दिया था, अगर इसने डी को एंडोर्स कर दिया, डी जब बी से पैसे मांगने गया तो बी ने पैसे देने से क्या कर दिया, डी को मना कर दिया, तो अब डी क्या कहाँ जाएगा, डी डी ए के पास आएगा। फिर अभी भी इस केस में केस तो डी करेगा, लेकिन ए इसके अंदर मेन पार्टी रहेगा, ये बात याद रखना। तो डी तो ए के पास आएगा क्योंकि बिल एंडोर्स किसने किया था, ए ने किया था डी को, तो डी जो है वो रिकवरी किससे करेगा, ए से करेगा, और ए जो है रिकवरी वो आगे बी से करेगा। तो इसमें हमारा काम बढ़ जाएगा क्योंकि accounting एंट्री उतनी ज्यादा हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद अगर हमने बिल बैंक को दे दिया, अगर ए ने बिल क्या करा लिया था, डिस्काउंट करा लिया था, तो डिस्काउंट के केस में तो बैंक के पास बिल चला जाता है और बैंक जाता है पैसे मांगने सी से। तो अब बैंक को पैसे देने से मना कर दिया तो बैंक तो सीधा अकाउंट किसका डेबिट करेगी, ए का। भाई बैंक को अगर सी पैसे नहीं देगा तो बैंक तो डेबिट कर देगा ए का अकाउंट, तो फिर ए रिकवरी करेगा यहाँ से, बैंक ए से रिकवरी करेगा लेकिन बैंक सीधा पैसे काट लेगा क्योंकि बैंक में अकाउंट है ए का, ठीक है, इसलिए। अब चौथा केस, अगर आपने कलेक्शन के लिए भेजा है, अगर कलेक्शन के लिए भेजा है, जिस दिन आप कलेक्शन के लिए बिल भेजते हो उसी दिन ही आप एक एंट्री पास कर देते हो कि भाई मैंने कलेक्शन के लिए भेज दिया, तो आप क्या करते हो अपने bills of exchange को, दो तरीके के बिल ऑफ एक्सचेंज होते हैं, एक होता है बिल्स रिसीवेबल, बी आर बोलते हैं जिसको, एक होता है बिल्स पेएबल। बिल्स पेएबल का मतलब जो पे करेगा, जिसके लिए लायबिलिटी है, मतलब ड्रॉई के लिए, ड्रॉई के लिए तो ये लायबिलिटी है, तो इसके लिए तो ये बिल्स पेएबल है। रिसीवेबल मतलब असेट, असेट किसको, जिसको पैसा मिलेगा, मतलब पेई। पेई और ड्रॉअर सेम भी हो सकते हैं, अलग-अलग हो सकते हैं, इसलिए मैंने पेई का नाम लिखा। तो जिस दिन आपने बैंक में पैसा जमा, मतलब ये बिल ऑफ एक्सचेंज जमा करा दिया कलेक्शन के लिए, उसी दिन ही आपने एंट्री कर दी बी आर अकाउंट से, बी आर अपना बढ़ा दिया, असेट बढ़ा ली अपनी। तो जब आपका कलेक्शन करने गया बैंक और उसने पैसा नहीं दिया, तो फिर आपको एक रिवर्सल एंट्री पास करनी पड़ती है इस केस के अंदर। तो मेनली जो केस हार्ड होते हैं ना वो डिसऑनर के होते हैं, वो आपके डिसऑनर के होते हैं। अगर बिल ऑनर हो गया, बिल का पैसा उसने दे दिया, फिर तो कोई झंझट ही नहीं है। लेकिन अगर उसने बिल का पैसा देने से मना कर दिया तो मेन आपकी दिक्कत शुरू होती है। तो ये हमारे पास केस है। अब एक चीज और समझो कि आपके पास, आपके पास दोनों लोग हैं, मतलब ड्रॉअर और ड्रॉई दोनों हैं, तो आपको अकाउंट्स दोनों के बनाने हैं। तो आपको एक बुक बनानी है ड्रॉअर की और एक बुक बनानी है ड्रॉई की। तो in the books of drawee, in the books of drawer, ठीक है, जैसे आप बना रहे थे in the books of consignor, in the books of consignee, in the books of principal, in the books of agent, उसी तरह यहाँ पे भी बनाओगे, ठीक है। मिसलेनियस टॉपिक मैंने बता दिया, रिन्यूअल, रिटायरमेंट और इंसॉल्वेंसी, ये तीन मिसलेनियस टॉपिक हम लोग बाद में करेंगे, ठीक है। पहले हम लोग ऑनर्ड और डिसऑनर्ड वाले चार चार केसेस दोनों में करेंगे। तो आज हम लोग जनरल एंट्री डिस्कस करने वाले हैं। अगर रिटेन्ड टिल मैच्योरिटी है, रिटेन्ड टिल मैच्योरिटी है मतलब बिल को मैच्योरिटी तक रखा गया है, बिल को मैच्योरिटी तक रखा गया है, तो उस केस के अंदर क्या एंट्री होगी, जनरल एंट्री, ये हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो पहली entry, when goods are sold on credit by the drawer, जब उसने माल बेचा, ठीक है, ये अकाउंटेशन बिल नहीं है, Bills of exchange है, तो Bills of exchange के अंदर माल का बेचना जरूरी है, जब भी आप उधार का ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। जबकि अकाउंटेशन बिल के अंदर कोई माल नहीं भी बिके तो भी आप अपने दूसरों की म्यूचुअल हेल्प के लिए Bills of exchange साइन करते हैं, तो अकाउंटेशन बिल वहां पे अलग होते हैं। तो जब आप माल बेचेंगे तो in the books of drawer क्या करेंगे आप, drawee account debit to sales account, simple बात है। ये ड्रॉई जो है यहाँ पे, ये जो ड्रॉई है यहाँ पे, ये कौन है, यहाँ पे ये हमारा एक तरीके से ऐसा इंसान है जिसको हमने, जिसको हमने माल बेचा है क्रेडिट पे। तो आप क्रेडिट सेल्स की एंट्री जो करते हो वहां पे आप लिखते हो ना पार्टी नेम, पार्टी टू, आप लिखते हो सेल्स अकाउंट, तो वही एंट्री आपको करनी है, बस यहाँ पे पार्टी नेम की जगह आपको एक दूसरा अकाउंट यूज करना है जिसका नाम है ड्रॉई अकाउंट, ठीक है, ड्रॉई अकाउंट। तो ड्रॉई अकाउंट आप बनाओगे ना पार्टी नेम से ही बनाओगे ऑब्वियसली। इसके बाद ड्रॉई की एंट्री करेगा क्योंकि उसने परचेज किया है तो वो परचेज टू ड्रॉअर। अब वो यहाँ पे सप्लायर का अकाउंट लिखते हैं हम लोग नॉर्मली जनरल एंट्री जो होती है, तो ये तो बहुत सिंपल एंट्री है। तो जो पहली एंट्री है ये वाली और ये वाली एंट्री, ये तो हर चार को, मतलब जो चारों केस आपने बताया ना, रिटेन, डिस्काउंटिंग, एंडोर्स और कलेक्शन के लिए, हर चार केस के अंदर ये दो एंट्री तो कॉमन रहेगी, मतलब ये दो एंट्री आपको कॉमनली पास करनी है हर चार केस के अंदर। तो पहले आप माल बेचोगे फिर ही तो आप कुछ आगे बढ़ोगे ना, तो माल बेचने की एंट्री होगी, उसके बाद बिल एक्सेप्टेंस की भी एंट्री होगी, तो ये दो एंट्री आपकी चारों केस के अंदर होगी ही होगी। एक बार बिल एक्सेप्ट हो जाएगा उसके बाद ही तो तीन महीने का पीरियड शुरू होगा, तीन महीने का पीरियड शुरू होगा, फिर खत्म होगा, फिर पता चलेगा बिल ऑनर है या डिसऑनर्ड है, तो जब भी तो पता चलेगा। तो आप ये दो एंट्री तो हर केस में करोगे, हर चार केस में ये एंट्री आपको करनी ही करनी है, ठीक है। बिल्स रिसीवेबल अकाउंट करेगा ये, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो ड्रॉअर है उसको तो पैसा मिलेगा तो वो अपनी असेट को बढ़ाएगा, और जब असेट बढ़ती है तो डेबिट होती है, ये आपको पता है। ये बिल्स पेबल को क्रेडिट करेगा क्योंकि ये इसके लिए लायबिलिटी है, लायबिलिटी जब बढ़ती है तो क्रेडिट करते हैं। इसके बाद ड्रॉई अकाउंट और यहाँ पे ड्रॉअर, यहाँ पे, यहाँ पे ड्रॉई अकाउंट नहीं होगा, यहाँ पे ड्रॉअर अकाउंट होगा और यहाँ पे ड्रॉई अकाउंट होगा। क्या समझ में आया? आंसर इज यस सर। एक इंसान दूसरे का नाम लिखेगा, दूसरा इंसान पहले इंसान का नाम लिखेगा, बहुत सिंपल है दो एंट्री, ठीक है। On due date the bill is honoured, ये बात याद रखना, बिल ऑनर हो रहा है तो ये एंट्री हम लोग सीख रहे हैं। सबसे पहली बात तो ये है, ये केस नंबर ए है जहां पे बिल ऑनर हो रहा है, जहां पे डिसऑनर हो रहा है उसकी एंट्री अलग से है, उसमें भी चार केस है, इसके अंदर भी चार केस है। ए के अंदर फर्स्ट केस है जहां पे रिटेन किया गया है, जहां पे रिटेन किया है। तो ये दो एंट्री मैंने आपको कॉमन समझाई है अभी। इसके बाद केस हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं। This is the case, case one, when the bill was retained by the drawer till maturity, maturity तक जब रखा है तो at the time of maturity of the bill, maturity कैसे निकालते हैं मैंने आपको समझा दिया और पहले से ही मैच्योरिटी निकालना मैं आपको समझा चुका हूँ। टर्म ऑफ बिल में मैंने आपको सिखाया ना कैसे आप मैच्योरिटी निकालते, तो मैच्योरिटी डेट आप निकालना सीख चुके हैं ऑलरेडी।
ठीक है। तो जब मैच्योरिटी डेट आएगी उस दिन आप क्या एंट्री पास करोगे, in the books of drawer, in the books of drawee. तो जिस दिन मैच्योरिटी डेट आएगी उस दिन ड्रॉअर की किताबों में क्या एंट्री होगी, कैश है बैंक अकाउंट, भाई पैसे दे देगा तो पैसे आ जाएँगे, तो बैंक अकाउंट डेबिट करोगे, असेट बढ़ाओगे अपनी, और बिल रिसीवेबल को घटा दोगे, खत्म कर दोगे, क्योंकि अब आप उससे पैसा नहीं मांगोगे। तो सिंपल कैश आया या बैंक आया उसको डेबिट किया, टू बी आर कर दिया इसने, भाई झंझट खत्म हुई। बिल रिसीवेबल जो पहले बढ़ाए थे अब उसको खत्म कर दिया क्योंकि पैसे आ गए, एक एसेट बढ़ाई एक एसेट घटाई ड्रॉअर ने। और ड्रॉई क्या करेगा, अपनी लाइबिलिटी खत्म करेगा, तो लाइबिलिटी खत्म करने के लिए डेबिट करते हैं, और पेमेंट जब होती है तो असेट कम होती है, तो असेट कम हुई इसीलिए ये कम हुआ, लाइबिलिटी इसकी कम हुई, लाइबिलिटी भी कम हुई और असेट भी कम हुई। तो ड्रॉई के केस में लाइबिलिटी और असेट दोनों कम हो रही है, ड्रॉअर के केस के अंदर खाली हमारा असेट ही कम हो रही है और असेट ही बढ़ रही है। जनरल रूल्स ऑफ accounting आपको पता होगा, when asset is increased it is debited, when liability is increase it is credited. तो लाइबिलिटी बढ़ने पे क्रेडिट होती है, घटने पे डेबिट होती है, असेट बढ़ने पे डेबिट होती है, घटने पे क्रेडिट होती है। तो ये रूल आपको पता होगा। तो ये उसी रूल के हिसाब से हमने एंट्री करी है। नेवर फॉरगेट योर बेसिक्स, ठीक है। ये समझ में आया? हाँ सर समझ में आ गया। अब इसके बाद केस नंबर टू, बस इतने इतने केस हैं। हाँ देखो, पहले एंट्री आपकी ये रहेगी हमेशा, first entry, second entry, then third entry special entry. What is the special entry? This entry. तो केस वन है तो पहली दो एंट्री करने के बाद केस थ्री की एंट्री करोगे आप जो स्पेशल इस पे है। पहली दो एंट्री करने के बाद थर्ड एंट्री अगर केस टू में आती है आपकी तो फिर आप ये करोगे। अगर आपने बिल क्या करा लिया, डिस्काउंट करा लिया, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, बिल आप सेल करोगे, सेल करने के बाद बिल को एक्सेप्ट करोगे, एक्सेप्ट करने के बाद थर्ड नंबर पे या तो आप उसको डिस्काउंट कराओगे, डिस्काउंट करा लिया अब आपने, तो डिस्काउंट करा लिया तो ये बिल आपके पास क्या अब रहेगा, आंसर इज नो। ये बिल तो आप बैंक के पास भेज दोगे, तो ये बिल जो है वो आपका आप कहाँ चला जाएगा, बैंक के पास चला जाएगा, और बैंक के पास से आपके पास कुछ पैसे आ जाएँगे। तो in the books of drawer, अब देखो ड्रॉई तो कोई एंट्री नहीं करेगा क्योंकि ड्रॉई तो तीन महीने बाद ही पैसे देगा आपको, और मैंने आपको बताया drawee will pay the amount to the holder of the bill. तो होल्डर चाहे बैंक हो चाहे ड्रॉअर हो या कोई भी अदर पर्सन हो, ड्रॉई तो पैसे उसी को देगा। तो डिस्काउंट कराने से ड्रॉई के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तो ड्रॉई की बुक्स में कोई एंट्री नहीं होगी। जिस दिन आप बिल डिस्काउंट कराओगे उस दिन ड्रॉई की किताबों में कोई एंट्री नहीं होगी। अब इसकी किताबों में क्या एंट्री होगी, इसको तो पैसा मिलेगा, तो he will receive the money, और रिसीव मनी की वजह से असेट बढ़ेगी, और असेट जब बढ़ती है तो क्या होता है, डेबिट होता है। इसके बाद डिस्काउंट आप कुछ दोगे तो डिस्काउंट यहाँ पे क्या है हमारा, एक्सपेंस है। मैंने आपको बताया था बैंक आपको पूरे पैसे तो देगा नहीं, जैसे आपका बिल दस हजार रुपये का था तो वो सौ रुपये काटेगा, नौ हजार नौ सौ रुपये आपको देगा, तो ये सौ रुपये जो काटे हैं डेबिट करोगे नहीं डिस्काउंट के नाम से। और बिल रिसीवेबल तो एंट्री क्या बनेगी देखो, तो बैंक अकाउंट डेबिट करोगे आप नौ हजार नौ सौ से, डिस्काउंट को डेबिट करोगे सौ रुपये से, और बी आर क्रेडिट हो जाएगा दस हजार रुपये से। तो ये एंट्री आपकी बनेगी टोटल।
इसके बाद मैच्योरिटी पे, अब मैच्योरिटी पे आ गए तो मैच्योरिटी पे तो आप कोई एंट्री नहीं करोगे क्योंकि आपकी जगह बैंक में ऐसे मांगने जा रहा है, बैंक जाएगा पैसे मांगने तो आप क्यों कोई एंट्री करोगे क्योंकि आपको तो इसका पैसा पहले ही मिल गया है और ये डिसऑनर नहीं हुआ है, इसने पैसा दे भी दिया, तो ऑनर के केस के अंदर आपको कोई एंट्री नहीं करनी है, लेकिन ये एंट्री जरूर करेगा, bills payable account debit to cash या bank account bill be being bill met on maturity. भाई ये तो पैसा देगा, चाहे बैंक मांगने आए, चाहे आप मांगने आओ या फिर आपका दोस्त मांगने आए, तो he will pay to the holder of the bill, ठीक है। तो इसलिए जिस दिन पेमेंट होगी उस दिन बैंक अपनी किताबों में एंट्री करेगा, आपको कोई भी एंट्री करने की जरूरत नहीं है। अगर आपने बिल डिस्काउंट करा लिया था तो आपको पैसे पहले ही मिल गए थे, अभी का क्या करोगे। Case number third, case number third क्या है, जब आपने बिल क्या कर दिया, आपने एंडोर्स कर दिया by the creditor by drawer holder, जो ड्रॉअर या होल्डर है उसने किसी को एंडोर्स कर दिया। अब पता है नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में ना आपको बहुत ही ज्यादा क्रिटिकल केस भी मिल सकते हैं। सर क्रिटिकल केस कैसे देखो, जैसे मान लो ओरिजिनली साइन बिल किया था इसने ए और बी ने, तीन महीने का पीरियड या फिर बिल बहुत लंबे लंबे पीरियड के भी होते हैं। मान लो ये एक ईयर का Bills of exchange साइन हुआ था, जनरली एक साल के होते नहीं, लेकिन मान लो एक साल का हुआ, तो इसने अपने क्रेडिटर को दे दिया, मतलब इसको किसी से पैसा इसको पे करना था, मान लो इसको डी को पैसा पे करना था, तो इसने ये Bills of exchange दे दिया इसको। अब डी को आगे एफ को पैसा पे करना था तो एफ को दे दिया उसने यही Bills of exchange उठा के। अब एफ को आगे पैसा जी को पे करना था तो उसने यही Bills of exchange दे दिया आगे उठा के। अब जी को ये पैसा पे करना था मान लो आई को, तो आई ने ये Bills of exchange मिल गया आई को। अब आई को पैसा जेड को पे करना था और ये Bills of exchange जेड के पास पहुंच गया। इस एक साल में Bills of exchange कई बार घूम गया। अब जब जेड पैसा मांगने गया एक साल बाद बी से, तो बी ने पैसा देने से कर दिया मना। अब ये देखो जेड रिकवरी करेगा आई से, आई करेगा जी से, जी करेगा एफ से, एफ करेगा डी से, डी करेगा ए से और ए करेगा बी से। तो ये लंबा सा केस जो हैंडल करते हैं वो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अठारह सौ इक्यासी के द्वारा डील होता है। तो ये कॉम्प्लिकेटेड मैटर्स आप वहां पढ़ेंगे, यहाँ पे हमारे सामने ये मैटर्स नहीं है, यहाँ पे सिर्फ दो ही पार्टी रहने वाली है, ठीक है। इसके बाद अब आ जाओ, अगर आपने एंडोर्स कर दिया तो ड्रॉअर जो होगा एंडोर्स पहले दिन ही कर देगा, भाई जिस दिन बिल मिलेगा at the time of endorsing of bill ही कर देगा एंट्री। भाई पहली एंट्री सेल की करेगा, दूसरी entry bill of exchange accept करने की, सॉरी एक्सेप्ट करवाने की एंट्री करेगा, है ना, बी आर की एंट्री करेगा। तो फर्स्ट टू एंट्री करने के बाद थर्ड एंट्री पे क्या करेगा, वो एंडोर्स कर देगा। तो वो क्या करेगा, एंडोर्स ही अकाउंट डेबिट, जैसे डी अकाउंट हो गया, डी को करा एंडोर्स तो वो करेगा। अब एंडोर्स करो, रिटेन करो, डिस्काउंट कराओ, या आप इस बिल को कलेक्शन के लिए भेजो, ड्रॉय की किताबों में कोई भी एंट्री नहीं होगी चारों केस में। उसकी किताबों में एक ही एंट्री होगी पेमेंट की, वो भी मैच्योरिटी डेट पे, अभी पहले उससे कोई एंट्री नहीं होगी। इसके बाद endorse account to B R कर देंगे, बी आर को कम कर दिया अपनी एसेट को, और अपने क्रेडिटर को, ये क्रेडिटर था ना हमारा, इसको हमें पेमेंट करनी थी तो क्रेडिटर था, इसको हमने क्या कहते हैं डिक्रीज, तो लाइबिलिटी डिक्रीज कर ली, लाइबिलिटी भी डिक्रीज, असेट भी डिक्रीज। अब मैच्योरिटी के ऊपर तो एंडोर्स ही जाएगा उससे पैसे मांगने, तो ड्रॉ ड्रॉर कोई एंट्री नहीं करेगा, लेकिन ये पेमेंट की एंट्री करेगा, ठीक है।
इसके बाद क्वेश्चन आपको ये जरूर बोल सकता है कि आप एंडोर्सी की भी किताबें बनाओ, आप डी की भी बुक बनाओ, तो डी की बुक में भी आप क्या करोगे, एंट्री करोगे। तो डी की बुक में भी एंट्री देख लो, ये डी की बुक है। At the time of receiving the bill from drawer, तो जब आप बी से मतलब ए से बिल रिसीव कर रहे हो, एज अ डी आप ए से रिसीव कर रहे हो Bills of exchange, तो आप एंट्री क्या करोगे, आप अपना बी आर बढ़ाओगे और अपने ड्रॉअर को, मतलब ये जो है यहाँ पे जो एंट्री है इसको आप क्रेडिट कर दो। ड्रॉअर कौन है यहाँ पे, ए है, तो ए हमारा कौन था, डेटर था। डेटर मतलब कौन था, असेट था। तो अपने आप असेट कम, आप कंप्लीटली क्या कर दोगे, जीरो कर दोगे। क्यों? क्योंकि अब ए आपको पैसा नहीं देगा, पैसे के बदले उसने आपको Bills of exchange दे दिया। इसके बाद at the time of maturity आपको पैसा मिल जाएगा, आप बिल्स रिसीवेबल को डिक्रीज कर दोगे, आप अपनी असेट को जीरो कर लोगे घटा के, और अपनी असेट को यहाँ पे बढ़ा भी लोगे। तो एंट्रीज बहुत सिंपल है, रे-, रेपिटेटिव है, आपको एज सच कोई प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए मेरे ख्याल से। इसके बाद when bill is sent to bank for collection, आखिरी केस है, अगर आपने बेच दिया, बैंक को भेज दिया, तो आप जब भेजोगे तो आप ये करोगे bill for send for collection account debit. अच्छा, ड्रॉई को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ड्रॉई यही एंट्री कर रहा है, देख लो हर केस में। तो आप क्या समझे कि ड्रॉई की हर केस के अंदर पेमेंट की एंट्री वही है, पेमेंट की एंट्री ड्रॉई की हर केस के अंदर वही है, वो भी मैच्योरिटी डेट के ऊपर, उसके पहले वो एंट्री नहीं करेगा। इसके बाद जब आपने कलेक्शन के लिए भेज दिया तो आप ये अकाउंट नया खोल के बी आर अकाउंट घटा दोगे अपना, और जब मैच्योरिटी होगी तो आपका पैसा मिल जाएगा, बिल सेंड फॉर कलेक्शन आप घटा दो। अब ये देख लो, यहाँ पे मैंने कुछ नोट भी आपको लिख के दिए हैं। There will be no effect in the books of drawee either the bill is discounted, endorsed, cater और send to bill for collection. ठीक है, नॉर्मल पेमेंट मैनर में वो पेमेंट करेगा। आपने देख लिया कि नो एंट्री, और यहाँ पे भी आपकी ड्रॉई की किताबों में नो एंट्री, तो चारों केस में अगर आप कुछ भी कर रहे हो तो ड्रॉअर की किताबों में आप बुक्स में एंट्री करोगे, ड्रॉई को इससे कुछ लेना देना नहीं है। It is only in the books of drawer where an additional entry is pass to record the effect of the above transaction. खाली ड्रॉअर की किताबों में आप एंट्री करके एक ट्रांजेक्शन करके एंट्री को पास करो। अब केस नंबर बी है when bill is dishonoured on the date of maturity. अगर उसने पैसे देने से कर दिया, क्या मना कर दिया मैच्योरिटी की डेट के ऊपर। देखो ये चार केस तो ऐसे थे जिसके अंदर वो पैसे देने को तो तैयार था, लेकिन हम लोगों के ही अपने कुछ लफड़े चल रहे थे, हमने कहीं डिस्काउंट करा लिया, कहीं किसी को एंडोर्स कर दिया, कहीं कलेक्शन के लिए भेज दिया, तो ये तो हमारे ही लफड़े थे। लेकिन अब लफड़ा कौन कर रहा है, ड्रॉई कर रहा है। अपने लफड़े तो अभी भी हैं, हमने बिल डिस्काउंट करा लिया और पैसे उसने देने से मना कर दिया, हमने बिल एंडोर्स करा लिया, उसने पैसे देने से मना कर दिया, कलेक्शन में डाल दिया था, फिर उसने पैसे देने से मना कर दिया, रिटेन कर लिया था, पैसे देने से मना कर दिया। तो अपने लफड़े चल रहे हैं चार वो। अब ये चार लफड़ों के साथ साथ डिसऑनर वाले लफड़े भी चालू हैं। चलो देखते हैं।
बहुत अच्छे समझना, केस नंबर बी इंपॉर्टेंट है, केस नंबर ए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, वो आपके पेपर में इतना पूछा भी नहीं जाएगा। बी इंपॉर्टेंट है, वही पूछा जाएगा। बी में क्या है, व्हेन बिल इज डिसऑनर्ड, सीधा यहीं आ जाओ। फर्स्ट सेकंड एंट्री वही रहेगी इसमें भी भाई, सेल की एंट्री और सेकंड एक्सेप्टेंस की एंट्री वही रहेगी। थर्ड एंट्री, जब आपने पैसा माना, मांगा उसे, आपने बिल रिटेन कर रखा था और आपने पैसा मांगा, मतलब आपने यहाँ पे रिटेन में क्या पढ़ा था, देखो ये रही आपकी, ये रही ना रिटेन की entry, at the time of maturity of the bill cash to B R आपने एंट्री करी थी। अब आप कैश टू बी आर नहीं कर सकते क्योंकि आपका बिल क्या हो गया, डिसऑनर हो गया। तो आप क्या करोगे, वापस से, वापस से ड्रॉई को क्या बना लोगे अपना, वापस से ड्रॉई को अपना क्या बना लोगे, डेटर बना लोगे। भाई पैसे देगा ना वो, आपने फिर से उसको क्या कर दिया, लायबल कर दिया टू बिल रिसीवेबल, लेकिन बी आर तो खत्म करोगे। टू कैश अकाउंट, ये कैश अकाउंट किसके लिए, नोटिंग चार्जेस के लिए मैंने आपको बताया। नोटिंग चार्जेस आपको पे करना पड़ेगा नोटरी पब्लिक को, तभी माना जाएगा कि आपका बिल डिसऑनर हो गया है। तो आपने क्या किया, मैंने आपको बताया था कि ड्रॉअर ही पे करता है नोटिंग चार्जेस को, लेकिन रिकवरी कहाँ से करेगा, ड्रॉई से करेगा। अभी डिसऑनर हो गया बिल, तो आपको क्या है, मैंने बताया तीन महीने का बिल है, तो अगर वो बिल डिसऑनर हो गया तो क्या वो बिल वैलिड माना जाएगा, नहीं, बिल की वैलिडिटी तो तीन महीने की ही है। जैसे बिल से नहीं समझ पाओगे, चेक से समझो। मैंने आपको कोई चेक दिया, ठीक है, आपने बैंक में डाला और वो बाउंस हो गया, तो क्या आप यही चेक दोबारा डाल सकते हो? आंसर इज नो, ये चेक तो डाल ही नहीं सकते क्योंकि इसकी वैलिडिटी तो जीरो हो गई। अब मैं आपको एक नया चेक दूँगा साइन करके, वो चेक आप डाल सकते हो। ऐसे ही यहाँ पे भी एक बार Bills of exchange अगर एक्सपायर हो गया, एक बार Bills of exchange अगर डिसऑनर हो गया, तो फिर आपको नया Bills of exchange साइन करना पड़ेगा। इसी वजह से ही आपकी मजबूरी है कि आप बिल रिसीवेबल को घटा दोगे, क्योंकि इसकी वैलिडिटी क्या हो गई, खत्म हो गई, जीरो हो गई अब। तो इसलिए हम लोग असेट को क्या करेंगे, अपनी घटाएँगे मजबूरन। अब जो ड्रॉई है वो पैसे देगा, भाई डिसऑनर कर दिया तूने आज, कभी तो पैसे देगा, तो जब वो पैसे देगा तो बिल्स पेबल अकाउंट डेबिट करेगा, अपनी लाइबिलिटी को घटाएगा, नोटिंग चार्जेस देगा हमें और ड्रॉर को क्रेडिट करेगा, तो उसको पैसे देगा। ठीक है, अब ये देखो ड्रॉई के केस के अंदर एंट्री यही वाली रहेगी, सेम सेम रहेगी। जैसे ऊपर एंट्री नो एंट्री रही थी ना पहले, फिर पेमेंट की एंट्री रही थी, तो यही पेमेंट की एंट्री, यहाँ पे पेमेंट तो कर ही नहीं रहा, तो पेमेंट की एंट्री होगी नहीं, डिसऑनर की एंट्री हर जगह सेम रहेगी। तो ये जो ड्रॉर है ये बदलते रहेंगे, ड्रॉर बदलते रहेंगे। जैसे ड्रॉर ए भी हो सकता है, डी भी हो सकता है, बैंक भी हो सकता है, तो ये जो ड्रॉर है ये बदलते रहेंगे, बस एंट्री हर बार यही होगी सेम, एंट्री हर बार यही सेम होगी, बैंक ए और डी बदलते रहेंगे, बस एंट्री यही सेम होगी। ठीक है, केस टू, जब हमने बिल डिस्काउंट करा लिया था अगर, तो लफड़ा हमारा फंस गया। हमने बैंक को बोला था भाई हमें पैसे दे दो आज, आप बिल बाद में जाके डिस्काउंट मतलब पेमेंट कलेक्ट कर लेना, डिस्काउंट आज ही कर दो। तो हमने क्या किया था, वेल बिल इज डिसऑनर्ड, तो बैंक तो हमसे पैसा रिकवर कर लेगा, मैंने आपको बताया बैंक हमसे करेगा, हम ए से करेंगे। तो हम क्या करेंगे, drawee account to bank account, नोटिंग चार्जेस तो बैंक देगा, अभी बैंक देगा ना नोटिंग चार्जेस। मैंने आपको बताया जो भी होल्डर ऑफ द बिल होगा वही पे करेगा noting charges, then he will recover from the another party. तो बैंक ने ड्र-, पूरे नोटिंग चार्जेस पे करके हमसे पूरा रिकवरी कर लिया अमाउंट का। अब हम लोग किससे रिकॉर्ड, अ, रिकवरी करेंगे? ड्रॉई से। तो एक बात समझ लो, ये कितनी भी लंबी चैन बन जाए, जैसे ए और बी के बीच में Bills of Exchange साइन हुआ, फिर ए ने इसको सी को दे दिया, सी ने इसको डी को दे दिया, डी ने एफ को दे दिया, एफ ने जी को दे दिया, जी ने एस को दे दिया, एस ने जेड को दे दिया, जेड ने फिर सी को दे दिया, मान लो सी हो गया क्या? हाँ सर सी हो गया। तो मान लो आर को दे दिया, आर ने फिर टी को दे दिया, फिर यू ने दे दिया, फिर एक्स के पास पहुँच गया बिल, फिर एक्स बी से पैसे मांगने दिया, बी ने पैसे देने से मना कर दिया, तो एक्स पैसे रिकवर करेगा यहाँ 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 यहाँ, पूरी साइकिल चलेगी, फिर ए के पास आएगी। ये बात याद रखना। तो सब अपनी अपनी बुक्स में एंट्री करेंगे उस पार्टी को जिसको वो जानते हैं। अब भाई क्यों हो रहा है ऐसा? क्योंकि एक्स नहीं जानता कि ये बिल ओरिजिनली ए ने लिखा था, एक्स नहीं जानता। एक्स किसको जानता है भाई? यू को जानता है। यू किसको जानता है? टी को। टी किसको? आर को। आर किसको? जेड को जानता है। जी फिर ऐसे करके पूरा चलेगा, जो जिसको जानता है उसी से पैसा रिकवर होते होते आएगा ऊपर तक, इसलिए यहाँ पे ये एंट्री होगी। इसके बाद अगली एंट्री पे आ जाओ, विच इज दिस। ये क्या है देखो, case 3, when the bill was entitled in the favour of creditor by the drawer. तो मतलब ये एंडोर्समेंट है। अगर आपने बिल एंडोर्स कर दिया था तो पैसा तो आप ही रिकवर करोगे, लेकिन ये रिकवर करके किसको दोगे? एंडोर्सी को दोगे। और एंडोर्सी ने नोटिंग चार्जेस पे किए होंगे क्योंकि बिल उसी के पास था। पैसा तो ड्रॉई से रिकवर आप ही करोगे, लेकिन दोगे भी एंडोर्सी को, तो आप अपनी जेब में नहीं रखोगे। You will not pay from your pocket and you will not receive in your pocket. तो आप उसके बिहाफ पे रिसीव करके पैसा उसी को दे दोगे। इसके में तो सेम एंट्री होगी हर बार, ठीक है, ये सेम एंट्री होगी। और ये ड्रॉई की बुक में ना, ये एंडोर्सी की बुक में है, सॉरी ये एंडोर्सी की बुक में है। तो एंडोर्सी क्या करेगा? ड्रॉर को डेबिट करेगा। ड्रॉर को जानता है वो, ड्रॉई को तो जानता नहीं है। टू बिल से वो अपना क्रेडिट कर देगा क्योंकि खत्म तो उसको भी करना पड़ेगा। फिर कैश अकाउंट की नोटिंग चार्जेस के लिए ड्रॉई की किताब में वही एंट्री रहेगी, होगी यहाँ पे भी केस नंबर 3 में। केस नंबर 4 अगर कलेक्शन के लिए भेजा हुआ था और डिसऑनर हो गया, drawee to bank to bill sent for collection. ठीक है, अब तो एंट्री आपको समझ भी आ गई होगी। भाई हम ड्रॉई से पैसा लेंगे, बैंक अकाउंट को हम लोग यहाँ पे क्या कर देंगे, क्रेडिट कर देंगे कि भाई हमारे पास पैसा नहीं आया, कलेक्शन वाला अकाउंट जीरो कर देंगे। इसके बाद अपने पास दो केस तो हमने कंप्लीट कर लिए, दोनों केसों में चार चार केस मतलब 8 केस हमने देखे। तो हमारे सामने ए और बी था, ए और बी के बाद सी मिसलिनियस टॉपिक है। मिसलिनियस टॉपिक में रिन्यूअल, रिटायरमेंट और इंसॉल्वेंसी है। रिन्यूअल, रिटायरमेंट और इंसॉल्वेंसी में आपको अलग-अलग क्लास लेके इकट्ठी कराऊँगा अलग-अलग, ठीक है। रिन्यूअल, रिटायरमेंट और इंसॉल्वेंसी, या तो चलो ऐसा कर लेते हैं, हाँ अलग क्लास में इसको करते हैं डिस्कस, यही सही रहेगा ताकि मैं आपको घचपच ना करूँ। आपको अभी ये मैंने बहुत भारी टॉपिक कराया है, you have to, you have to digest it properly first, फिर हम लोग रिन्यूअल पे करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग रिबेट पे आ जाएँगे और फिर इंसॉल्वेंसी के ऊपर आ जाएँगे। तो अभी अपने पास तीन टॉपिक और बचे, तीन टॉपिक करने के बाद हम लोग इस चैप्टर को डन कर देंगे। तो फिर आप तीन टॉपिक अलग-अलग क्लास में करेंगे। आज हमने खाली क्या किया है, डिसऑनर वाला केस और ऑनर वाला केस किया है। सर इसके क्वेश्चन, इसके क्वेश्चन और सारे बाकी टॉपिक के क्वेश्चन मैं एक साथ ही कराऊँगा जब मैं सारी क्लासेस कंप्लीट कर दूँगा। तो क्या समझ में आया यहाँ तक? हाँ सर यहाँ तक समझ में आ गया। अब आप जब अगली क्लास कराओगे और जब क्वेश्चन कराओगे तो ही आई-, ये चीज़ों की क्लियरिटी हमें आ पाएगी, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही, अब अगली क्लास में मिलेंगे, बाय बाय।